अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा, सुबह का टाइम है, मैं हंडिया बना रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को मैंने खाना देना है जॉब पे साथ लेके जाने के लिए। तो मैंने कहा चलो सुबह सुबह बना लेती हूँ। रात को जो बनाया था वो ख़त्म हो गया था, तो फिर इसलिए सुबह सुबह मैं चिकन बना रही हूँ। तो उसके बाद फिर मैं करूँगी उनके कपड़े इस्त्री और उनको भेजूँगी जॉब पे। तो उसके बाद आज मैं आप लोगों को ना एक चीज़ बताती हूँ। आज हमारे घर बड़ा क्यूट सा Chota Sa Mehman आया, मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ। बच्चे इतने ज़्यादा खुश हैं उसको देख के, तो बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं। आगे चल के आपको देखने को नज़र आएगा। तो ये चिकन बन रहा है जी, और बच्चों को मैं स्कूल छोड़ के फिर उसके बाद मैं आई थी घर, और घर आके फिर मैंने सारा ये भी काम कर रही हूँ। आज का दिन हमारा देखें कैसे गुज़रता है। I hope कि अच्छा ही गुज़रेगा सारा दिन। काम काम काम, बस काम में ही बिज़ी रहते हैं हम लोग। तो ये चिकन को अच्छी तरह मैं भून के तो इसको बस दम पे रखूँगी, क्योंकि मुझे इसके अंदर कोई ग्रेवी वगैरह नहीं बनानी है, इसको ऐसे ड्राई ड्राई बनाना है। तो अभी बस ऑलमोस्ट ये तैयार ही होने वाला है। तो हम लोग यहाँ बाहर बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं बच्चों के साथ, और वैसे भी यहाँ बैठ के मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। माशाल्लाह से बहुत अच्छा मौसम है। नेक्स्ट वीक बहुत अच्छा मौसम होने वाला है, इवन और ज़्यादा गर्मी होने वाली है नेक्स्ट वीक। तो सोच रहे हैं कि सी साइड पे जाएं बच्चों को लेके, तो मैं सोच ही रही हूँ, लेकिन देखती हूँ अगर मियाँ साहब मानते हैं तो फिर चलते हैं एक दिन। उनको अगर छुट्टी मिल जाती है तो फिर एक दिन इनको लेके चलते हैं कहीं पर। हंडिया हो गई है तो आई हूँ ऊपर, और कपड़े इनके इस्त्री करूँगी। अपने कपड़े मैंने चेंज किए, इनके भी जो है ना अब इस्त्री करके दूँगी। तो मुझे जाना है बाहर, थोड़ी थोड़ी बहुत चीज़ें लानी है, वो लेके आऊँगी और आप लोगों को फिर आके दिखाऊँगी। फिर आप लोगों के साथ ही किचन वगैरह क्लीन करेंगे, और उसके बाद मैं आप लोगों को वो छोटा सा मेहमान दिखाती हूँ। मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ उसको देख के, तो मुझे इतना वो अच्छा लगा। हम लोग बैठे हुए थे ना रूम में, डोर ओपन थी गार्डन की, तो वो बड़े आराम से आके हमारे गार्डन के अंदर से पहले तो रूम की तरफ आ रहा है, दरवाज़े की तरफ आ रहा है, तो बच्चे उसे हाथ लगा रहे हैं, तो वो बड़े प्यार से उन्होंने उसको उठा लिया और वो उनके हाथ में आ गया। नॉर्मली इस तरह भाग जाते हैं, लेकिन उसने बड़े प्यार से जो है ना उनको उठाया बच्चों को, तो बच्चे बच्चे बड़े खुश हो रहे थे कि चलो हमारे पास आ गया। तो वो मैं भी बड़ी हैरान हो गई, तो ये कैसे हो गया मुआजिज़ा। तो अभी आप लोगों को दिखाती हूँ, देखिएगा बहुत मज़ा आएगा।
तो मैं यहाँ अपने बाल ठीक कर रही हूँ। जंगल बना हुआ था तो मैंने कहा चलो ज़रा इसको भी साफ़ कर लेती हूँ। मतलब कि ये जब स्ट्रेट करते हैं ना उतना इतना सर हल्का सा फ़ील होता है, तो ऐसे महसूस होता है कि बाल बहुत लाइट हो गए। मेरे बाल इतने हैवी हैं, इतने थिक हैं, इनको कंघी करना, इनको लुक आफ्टर करना बहुत मुश्किल है और बहुत ज़्यादा जो है ना हार्ड होता है मेरे लिए। तो मैं अभी तैयार हुई हूँ और जाने लगी हूँ मैं शॉप पे। तो आ, मैंने आपको पहले मैंने आपको बताया था कि कुछ चीज़ लानी है, तो अभी ये बाल सेट कर रही थी मैं। तो मेरे बाल बहुत ज़्यादा जो है ना वो थिक हैं, बहुत ज़्यादा तंग करते हैं। मैं बहुत ज़्यादा इनके लिए परेशान रहती हूँ और सोच रही हूँ कि इनको थिक करवा थिन करवाऊँ, थिन करवाती हूँ दोबारा से फिर थिक हो जाते हैं। तो मेरे बचपन से ही बाल ऐसे हैं और मेरी अम्मी भी बड़ी तंग हुआ करती थी जब मैं छोटी थी, कंघी करती थी तो मैं बहुत रोती थी, दर्द होते थे बाल। इसी तरह मेरे बच्चे भी ऐसे ही हैं, जब मैं उनको कंघी करती हूँ तो बहुत रोते हैं वो, उनके भी बाल दर्द करते हैं। तो मेरे हस्बैंड कहते होते हैं तो ज़ाहिर है फिर माँ पे ही जाएंगे ना। तो अभी मैं शॉपिंग करके जो चीज़ें लानी थी मैं लेके अभी अभी घर आई हूँ और ये कुछ जो छोटी मोटी घर की चीज़ें होती हैं वही हैं। शॉपिंग करके क्या लेके आई हूँ कि जो हमारे नज़दीक ही एक इंग्लिश मेरी फ्रेंड है, तो उन्होंने खाने का बोला है कि उनको खाना बना के दें, उनके घर शायद कोई गेस्ट आ रहे हैं। तो वो जब भी उनको ज़रूरत होती है तो वो मुझसे बनवा लेती हैं, महीने में एक या दो बार वो बनवा लेती होती हैं। तो मैं उनके लिए चीज़ें वगैरह लेके आई थी, तो उनके लिए तैयारी कर रही हूँ, तो वो बनाऊँगी खाना उनके लिए। तो इसलिए फिर मैं थोड़ी देर के लिए बाहर गई थी कुछ चीज़ें लेने के लिए। तो घर आई हूँ और चीज़ें समेट रही हूँ मैं अपनी जो लाई हूँ। इसके साथ साथ मुझे आज गार्लिक मिल गया था छीला हुआ, पील ऑफ गार्लिक मिल जाता है पैकिंग में, तो वो बड़ी सहूलत हो जाती है। वो भी मिला, वो भी ले आई हूँ, तो उसको भी रखूँगी। और जैसे जब भी आपने कोई चीज़ वगैरह बनानी हो तो बस उसको निकालें और पीस के डालने, छीलना नहीं पड़ता। तो फ्रिज में आप उसको बड़े आराम से रख सकते हैं, काफ़ी टाइम तक निकल जाता है।
तो अभी बस उसकी तैयारी करती हूँ खाना बनाने की, उनको बना के फिर देना भी है मुझे शाम तक। मैं किसी और के लिए खाना वाना नहीं बनाती हूँ, पहले मैं करती थी लेकिन मैंने छोड़ दिया था, मैं नहीं करती हूँ अब कोई भी। पहले मैं खाना वगैरह बनाती थी सब जो ऑर्डर करते थे, लेकिन अब मैं नहीं करती हूँ। और वो स्पेशल मेरी दोस्त हैं, तो वो जब भी मुझे बोलती हैं मैं उनको बना के देती हूँ। वो मेरी बहुत अच्छी, बहुत बहुत अच्छी फ्रेंड हैं वो, तो मैं उनको इनकार नहीं कर सकती। तो उनको वैसे भी मेरा खाना अच्छा लगता है, तो वो जब बोलती हैं तो मैं उनको कहती हूँ ठीक है मैं बना दूँगी। तो अभी बस ये चीज़ें वगैरह समेटी हैं। किचन भी देखिए आप कितना मैसी हो गया है, अभी इसको भी क्लीन करना है। नॉर्मली मेरा किचन ऐसा नहीं होता, मैं इसको बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखती हूँ हर वक्त। कोई फालतू का बर्तन बाहर नहीं होता और कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं होती यहाँ पे जिससे किचन गंदा लगे। तो अभी ये मीट वगैरह लेके आई हूँ, इसको धो के मैं रखूँगी। और बच्चों के लिए मुझे बनाने हैं रैप्स, और उसके लिए चिकन लेके आई हूँ, तो वो भी मसाला लगा के मैं रख दूँगी। जब उनके आने का टाइम होगा स्कूल से तो फिर मैं उसके बाद उनको फ्राई करके दूँगी। तो ये है जी वो छोटा सा मेहमान जो हमारे घर आया है। और अगले दिन, दो दिन पहले जो ना क्या हुआ कि छोटा सा बेबी था बर्ड का, तो वो सीधा सीधा आके ना हमारे घर में लिविंग रूम के अंदर गिर गया। तो पता नहीं गर्मी थी, वो हाँफा हुआ था, उसको प्यास लगी हुई थी। फिर हम लोगों ने, मैं फटाफट गई शॉप से वो बाजरे के दाने लेके आई, पानी दिया उसको, थोड़ी देर के लिए उसको रखा, खिलाया पिलाया। और फिर मैंने बच्चों को बोला कि इसको छोड़ दो, छोड़ दो बाहर, अपनी मम्मा के पास जाना है, क्योंकि वो बाहर बार बार बाहर देख रहा था दरख्तों की तरफ, तो शायद मैंने उसको कहा उसने अपनी मम्मा के पास जाना है, उसको छोड़ दो, तो उन्होंने फिर छोड़ दिया। आज ये हुआ कि ये वाला जनाब जो है ना यहाँ आके बैठे हुए थे और ये आहिस्ता आहिस्ता कोशिश कर रहे थे हमारे घर के अंदर आने की, तो बच्चों ने इसे पकड़ा। और देखिए बच्चों को बिल्कुल, मुझे डर लग रहा था, बच्चों को डर नहीं लग रहा था, और बड़े प्यार से उसे पकड़ के लाए थे, तो उसको खाना खिला रहे थे। पता नहीं ये भी इन्होंने छोड़ा इसको तो रूम में ये उड़ने लगा, लेकिन ये बाहर नहीं जा रहा था घर से, घर पे ही रह रहा था। तो इसको मैंने बच्चों को मैंने बोला इसको छोड़ दो, इसको जाने दो, क्योंकि ये शायद गर्मी लगती है इनको, इसलिए ये ठंडी जगह पे अंदर आने की कोशिश करते हैं, या क्या वजह है। तो दो दफ़ा हमारे साथ ऐसा हो चुका है। तो बड़ा क्यूट सा प्यारा सा था। तो मैं अपने हस्बैंड से फ़ोन, उनको फ़ोन किया वीडियो कॉल, तो मैंने उनसे पूछा कि देखिए ये क्या, ये कौन सी नस्ल है और ये कौन सा जानवर है, मतलब बर्ड है लेकिन कौन सी नस्ल है।
तो वो कहते हैं मुझे नहीं पता क्योंकि कभी पाकिस्तान में इस तरह का देखा नहीं है, तो यहीं की कोई कोई नस्ल है तो मुझे नहीं पता ये कौन सी है। तो बच्चे फिर इसके साथ इसको वो दाने जो मैं लाई थी पहले एक ही दफ़ा वो खिला रहे थे और उसको पानी पिला रहे थे। तो बहरहाल इसको भी फिर हम लोगों ने छोड़ दिया था कि चलो ये जहाँ से आया है। नॉर्मली जब बर्ड्स आप देखते हैं बाहर तो उनके नज़दीक भी जाएँ तो वो भाग जाते हैं, बिल्कुल वो हाथ नहीं आते हैं। तो ये पता नहीं कैसे। तो एनीवेज़ अभी मैं वो चिकन बना रही हूँ और चिकन बच्चों के लिए स्ट्रिप्स बना रही हूँ। तो इनको फ़टाफ़ट फ्राई करती हूँ और उनके लिए खाना तैयार करती हूँ मैं, क्योंकि वो स्कूल से आ चुके हैं और मुझे देना है उनको खाना बना के। तो रैप्स बनाने लगी हूँ उनके लिए, चिकन फ्राई करके ना, तो रैप्स जो होते हैं उनके अंदर डाल के इनको दे दूँगी तो वो खा लेंगे। बहुत टेस्टी तैयार हुए थे ये। मेरा इतना दिल कर रहा था ना मैं पैरेट लूँ जो बातें करता है, वो मेरे हस्बैंड को मैंने बोला था तो वो कहते हैं वो बहुत ज़्यादा महंगा है और वो तब आपके साथ यूज़ टू होते हैं जब आप उनको बेबी जब वो होते हो तब आप लो उनको, उनको पाल के थोड़ा बड़ा करो, तभी वो आपकी ज़ुबान भी सीखेंगे और आपको पहचानेंगे भी। ऐसे अगर आप किसी का भी बाय करते हो बड़े साइज़ का तो वो क्या पता वो किस तरह वो उसको उन्होंने समझाया होगा या पाला होगा, वो किसी और की लैंग्वेज बोलता होगा, तो वो उसको बहुत मुश्किल हो जाता है फिर संभालना। तो छोटा बेबी हो उसको लेके हम लोग पालें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बहरहाल मैंने अपने हस्बैंड को बोला था, लेकिन वो देखें क्या करते हैं। मैंने उन्हें कहा मुझे शौक़ है जो तोता बातें करता है ना वो वाला लेके दें। चलें जी अब चलती हूँ और चिकन का फ़ाइनल लुक आप लोगों को दिखाती जाऊँगी। I hope आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगेगी। जाने से पहले इसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआ में अपनी बहुत याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।